Principles of Systematics Module 114 Multi-Stage Sampling Multi-Stage Sampling is a type of probability sampling. In this type of sampling, we divide our populations into various groups and subgroups. अब इसके अंदर, जब हम groups और subgroups के अंदर divide करते हैं अपनी population को, इसमें हर जो छोटा group है, वो अपने से बड़े group के अंदर adjust हो सकता हो. For example, हम एक survey करना चाते हैं, हम ये मालूम करना चाते हैं, कि दुनिया के अंदर जो AIDS है, उसकी prevalence क्या है? हम क्या करते हैं? हम, हमारी population क्या है? पूरी दुनिया हमारी population है. अब हमारे लिए ये possible नहीं है, कि हम तमाम word के जो individuals हैं, उसका data record करें. हम क्या करते हैं? हम अपनी जो population है, उसको divide करते हैं into subgroups. अब यहाँ पे subgroup क्या होगा? हम अपनी population को different continents के अंदर divide कर लेते हैं. अब एक पूरा जो continent है, उसका data record करना बहुत मुश्किल होता है. हम क्या करते हैं? हर continent को further divide करते हैं, जैसे पाकिस्तान को हम मुख्तरी provinces के अंदर divide कर लेते हैं. अब पूरे province का data record करना भी बहुत मुश्किल है. हम again क्या करते हैं? उस province के अंदर से हम कुछ districts हैं, उनको select कर लेते हैं. पर जेमपल, हम हर province में से 10 districts को select करते हैं. अब एक district बहुत बड़ा होता है, इसलिए उस district के तमाम individuals का data record करना बहुत मुश्किल है. हम क्या करते हैं? district को divide कर लेते हैं, मुख्तरिफ तहसील लेवल के पर. अब एक district के अंदर कई तहसील हो सकती हैं, और तमाम जो तहसील के अंदर individuals हैं, उसका data record करना भी नामुम्किन है. हम क्या करते हैं? तहसील में से हम मुख्तलिफ town या villages को select कर लेते हैं. हम एक तहसील में से कोई से 10 village randomly select कर लेते हैं. अब एक village के अंदर जो population है वो भी काफी ज़ादा होती है. हम क्या करते हैं? उस village में से हम कोई सी 10 families को select कर लेते हैं और उनका data record करते हैं. अब यहाँ पे हमने अपनी population को divide किया into various groups and subgroups. लेकिन यहाँ पे हर जो छोटा group है वो अपने से बड़े group के अंदर adjust हो सकता है. तो इस किसम की जो sampling होती है. जिसके अंदर हम मुख्तलिफ किसम के service conduct करते हैं. जहाँ पे हमारे लिए यह possible नहीं होता कि हम तमाम individuals का data record करें. वहाँ पे हम अपनी असानी के लिए अपनी population को मुख्तलिफ groups और subgroups के अंदर divide करते हैं. तो इस किसम की जो sampling है इसको multi stage sampling कहते हैं. अब multi stage sampling के अंदर कितने भी survey हैं. पर जापल जिसना हमने AIDS की example ली हम hepatitis का data record करते हैं. उसके लिए भी हम अपनी population को इसी तरीके से divide करेंगे. हम ये मालूम करना चाहते हैं कि मुख्तलिफ जो countries हैं उनके अंदर education level क्या है. कितने लोग ऐसे हैं जो primary education रखते हैं, कितने person इतने हैं जो metric level तक तालीम रखते हैं, कितने ऐसे हैं जो graduates हैं, कितने ऐसे हैं जो emphil या peer d's हैं. तो उस सुरत में भी हम क्या करेंगे, population को different groups और sub groups के अंदर divide करेंगे. क्योंकि तमाम जो countries का data है वो record करना मुश्कल होता है, हम randomly कुछ populations को select करते हैं, random sample लेते हैं, ताके उस base के उपर हम एक rough estimate लगाएं और उसके base के उपर हम जो results हासिल करें, वो reliable results हों.